यालो भाई, मैं वंगित बजाज वाले देर से ही समझे मगर समझ गया है भाई लोगों को मतलब इंडियन मार्केट में क्या चाहिए लोगों को इलेक्ट्रिक में वो अच्छे से समझ चुके हैं बजाज ने अपनी चेतक में एक नए मॉडल को लाउंच कर आ है जिसका नाम प्रीमियम दोहजर चौबीस है इस वाले वीडियो में मैंने बताया कि उसमें क्या क्या फीचर्स मिल जाता है क्या रेंज है क्या प्राइज है हर चीज बताया है लेगिन आज वाले वीडियो में अपन बजाज के दो मॉडल को एक दुजरे के साथ कंपेर करने वाले हैं एक मॉडल का नाम है प्रीमियम एक मॉडल का नाम है अर्बन पहले से आता था प्रीमियम जो आज लाउंच हुए आज नहीं कल लाउंच हुए भाई दोनों वेरेंट में लगबग कह सकते हो 20,460 रुपे का exorum price में difference है तो ये 20,460 रुपे आपको ज़्यादा दे के premium लेना चाहिए या फिर बचा के urban लेना चाहिए वो आज आपको detail में पता चल जाएगा मज़ा भर पूरा आने वाला है एक एक चीज detail में compare करेंगे वीडियो को skip मत करना है एंड तक देखना हमेशा की तरह सबसे पहले variant और color options compare कर लेते हैं भाई तो देखो चेतक अगर आप premium लेते हो जो आज launch हुए आज बोल रहा हूं बार बार कल जो launch हुए भाई उसमें दो variant इनों लाँच करा है एक standard एक tick pack है ठीक उसी परकार प्राइस का में उसमें color option ज्यादा दे रखा है वाँ बजाज वाँ अब भाई लुक और design compare कर लेते हैं दोनों model का देखो आप रांट से देखो भाई कुछ डिफ्रेंस नहीं है यार कोई एक चलक में देखे का ना उसको समझ भी नहीं आएगा कि कौन सा अर्बन है कौन सा प्रीमियम है लेकिन मैं आपको बतायता हूं लेफ्ट वाला नहीं है रीयर से देखो वही का ना या एक और साइट से देख लो वुह का ने लुक और design में बिल्कूल भी changes नहीं है वाई बस chrome के जगाई इनोंने supplement कर दिया है खेर अब बात कर लेते अगर आप अर्बन लेते हो तो उसमें 2.9 वार का बैटरी दिया गया है दोनों में लिथियम आई नी बैटरी है लेकिन भस थोड़ा सा किलो वार में अंतर हैं प्रीमियम में आपको थोड़ा सा ज्यादा रेंज मिलेगा अर्बन में थोड़ा सा कम मिलेगा कितना डिफरेंस वह मैं आपको बताता हूं आगे चलके अब बात कर लेते हैं चार्जिंग टाइम के बारे में अगर आप प्रीमियम वाले मॉडल को 0-100 चार्ज करना चाहो तो साड़े 4 घंटे आपको समय देना पड़ेगा जबकि अगर आप अर्बन वाले मॉडल को चार्ज करोगे 0-100 तक लगबग आपको 4 घंटे 50 मिनट लेंगे तो चार्जिंग टाइम में 20 मिनट का डिफरेंस है भाई अब रेंज की बात कर लेते हैं तो प्रीमियम वाला मॉडल आपको 127 किलोमेटर का रेंज देगा पर चार्ज है तो आप देख सकते हो कितना मतलब 14 किलोमेटर का डिफरेंस से जादर डिफरेंस इसको नहीं बोलेंगे अब थोड़ा टॉप स्पीड की बात कर लेते हैं प्रीमियम वाला मॉडल में अगर आप स्टेंडर लेते हो तो यहां पर बजाज थोड़ा से खेल रहा है बागी रही बात सस्पेंशन की तो दो सिंगल साइडेड लीडिंग वाला सस्पेंशन दिया गया है जो के तेलियोस्कोपिक से थोड़ा सा बढ़ीया माना जाता है लेकिन रियर में मोनोशॉक दे रखा है तो दोनों में सस्पेंशन के मामले में कोई डिफरेंस नहीं है तो टायर बिल्कुली सेम ही है बाई 12 इं मिलेगा लेकिन रियर में ड्रम ब्रेक मिलेगा वहीं अगर आप अर्बन वाला मॉडल लेते हो कोई सा भी टेक पैक का स्टेंडर कोई सा भी उसमें आपको फ्रेंट में भी ड्रम ब्रेक मिलेगा तो थोड़ा सा कर आपको ब्रेकिंग अच्छा चाहिए तो फिर आपको प्री इमेंशन की तो प्रीमियम वाला मॉडल 134 किलो भारी है जब की अर्बन वाला 133 किलो भारी है बस कर्विट में डिफरेंट है सीटाइट दोनों का सेम है ग्राउंड इसको बजाज बोल रहा है अब थोड़ा लगे आथ फीचर कर लेते बाई देखते हैं दोनों मौडल के प्राइज में 20-21 रुपे का डिफेरेंट है ना तो फीचर में कितना डिफेरेंस आता है देखो दोनों गाड़ियों के फ्रेंट में एलेड लाइट दिया गया इंडिक लेटर भी आपको LED मिलता है और हाँ दोनों गाड़ी में आपको DRL मिल जाता है जो काफी अची बात है में पता है क्या डिफेरेंस मिलता है में अगर आप प्रीमियम लेते हो तो ऐसे टाइप का मेंटर कंसोल मिल जाता है जो कर टॉच स्क्रीन नहीं है वाई लेकिन उसमें लेकिन इसमें टॉन बैटर नैविगेशन वेगर नहीं दिया गया तो यह चीज है और हाँ एक कंडिशन तो बताना भूली अगर आप प्रीमियम में भी स्टैंडेड मॉडल लोगे तो कुछ गीना चुना ही आपको में फीचर मिलेगा वह अगर आप टॉप मोडल लेते हो टेक पैक वाला तो उसमें आपको पूरा डिजिटल मेटर का ऑपरेटिंग सिस्टम मिलेगा मतला पूरा आप अपरेट कर पाऊगे तो बजाज बहुत सही खेल रहा है भाई हम लोगों के साथ है थोड़ा सा पैसा ज्यादा दोगे तब ही वो लोग फीचर्स दबा के दें अगर आप टेक वाला लेते हो तो उसमें इको असपोर्ट दोनों मिल जाएगा बाकि दोनों में रिवर्स शिष्टम मिल जाता है यस बी चार्जिंग पोर्ट दोनों में दिया गया है बूटर स्पेस में डिफरेंट है बाई प्रीमियम वाले में आपको 21 लेटर का बूट स्पेस मिलता है तो तीन लेटर का डिफरेंस है बाकि दोनों में की फोब दिया गया जिसको आप कीले सेंट्री भी बोल सकते हो गाड़ी को लोग अनलोग कर सकते हो लेकिन अन्तिती पलार में गया नहीं मिल रहा है इनको देने में क्या जा रहा था मेरे तो समस्ते वाहर है इतना पैसा ले रहे है फिर भी एक छोटा सा फीचरस नहीं दे रखा है खेर यहां पर मैंने आपको फीचरस तो कंपेर करके दिखला ही दिया बाई ऑल्मोस्ट है और हाँ गाडी को भी कंपेर कर दिया भाई दियो कुछ मेजर ज्यादा डिफरेंस नहीं है थोड़ा बहु उसका एकषit रूम प्राईज है वही अगर आप अर्बन में स्टेंडड लेते हो तो उसका एक लाख पंदरा जार रुपे एकषब रूम प्राईज है वहीँ अगर आप टेक पैक लेते हो इसमें एक लाख 2.3 रुपे उसका एकउरू प्राईज है तो दौनों मॉडल के standard model compare करते हो तो 20,430 रुपे का difference है वहीं अगर आप take pack वाले model को compare करते हो तो 21,430 रुपे का difference है बाकि अगर आपको on-road price जानना है तो 12,000 रुपे आप add कर देना किसी भी model के 100 रुप राइज में आपको on-road price पता चल जाएगा और हाँ उसमें थोड़ा बहुत आपको subsidy भी मिलेगा तो वह तो लेने के बाद ही आपको पता चलेगा जादा major difference तो नहीं है दोनों model में अगर आपको लेना ही है चेतक तो मैं तो कहूंगा भाई आप चुप चाप urban वाले में standard model को ले लो फालतू का उसमें features भी नहीं है और आपको रेंज भी ठीक तक मिली रहा है और चार्जिंग time 20 minute कम ज्यादा से क्या ही फरक पढ़ने वाला है और 10-20 km से क्या ही फरक पढ़ने वाला है क्यों 10-20 km के लिए ज्यादा पैसा पे करोगे मेरे इसाब सब्सक्राइब मैं आपको अपना opinion करेंज मिलता है एक बार चार्ज करने पर एक बार चार्ज करने में खुब से खूब आपका दोतीनी उनिट उठेगा मुश्किल से 20 रुपे तो आप अपने नजदी की प्योर इवी शोरूम में जाके वीजिट करके टेशराइड वगरा लेकर अच्छे से जनकारी ले सकते हो बहुत ही तगड़ी गाड़ी है वेरेंटी भी उसमें अच्छा कासा है और रेंज तो भाई बहुत ही तगड़ा है और फीचर्स भी उसमें दबाके दे रखा है चलो वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाट हैंक्यू सो मच भाई हो दिल से जहिन सभी को